Hey guys, welcome to iTechsavyy. मेरा नाम है उत्कर्ष कुमार और आज हम लोग बात करने वाले हैं iOS 14 के बारे में। सो, Apple ने अपना रिसेंटली अपडेट निकाला था अपने आईफोन्स के लिए iOS 14 का। अब आप में से बहुत सारे लोगों ने उसे इंस्टॉल कर भी लिया होगा एंड I hope कि आपको काफ़ी मज़ा आ रहा होगा उसे यूज़ करने में, क्योंकि काफ़ी अच्छा अपडेट है वो। सो iOS 14 में काफ़ी सारे चेंजेस करे हैं Apple ने और काफ़ी सारे अपडेट्स भी निकाले हैं। उसी के साथ ही साथ कुछ नई नई चीज़ें भी ऐड करी हैं, जैसे विजेट्स और ऐप लाइब्रेरी, और सारी चीज़ें काफ़ी अच्छी हैं। ऐप लाइब्रेरी और विजेट्स तो काफ़ी अच्छा फीचर है iOS 14 का। बट ये वीडियो मैं उन लोगों के लिए बना रहा हूँ जिन लोगों ने iOS 14 का beta profile इंस्टॉल कर रखा था। अब आप लोगों को पता ही होगा कि beta profile official update से पहले आता है और उसमें कुछ बग्स होते हैं और कुछ और भी चीज़ें होती हैं जिसको Apple इंप्रूव करती है या कुछ चेंजेस करने होते हैं, तो उसके लिए बीटा टेस्टिंग की जाती है ताकि काफ़ी सारे यूज़र्स को वो पहले ही मिल जाए iOS 14 और उसके बाद वो रिव्यू कर सके या फीडबैक दे सके कि इसमें क्या-क्या बग्स हैं और क्या-क्या चेंजेस करने चाहिए Apple को। फिर Apple उन चेंजेस को रिव्यू करती है, उन बग्स को रिव्यू करती है और फिर फिक्स करके ऑफिशियल अपडेट निकालती है जो पब्लिक रिलीज़ होता है, सबके लिए होता है, जो अभी रिसेंटली हुआ। अभी रिसेंट वाला अपडेट पब्लिक अपडेट था। बट अगर अभी तक आपने iOS का beta profile इंस्टॉल कर रखा है तो आपको बीटा अपडेट्स ही आते रहेंगे। लाइक अगर iOS 14 पब्लिक रिलीज से पहले बीटा रिलीज में आएगा तो आपको वो पहले मिल जाएगा और, और भी बाकी फर्दर अपडेट्स जितने भी अपडेट्स होंगे वो बीटा प्रोफाइल्स के अपडेट आपको मिलते रहेंगे। तो ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिन्होंने पहले से इंस्टॉल कर रखा है और वो रोकना चाहते हैं इस चीज़ को और अब वो आगे beta profile के अपडेट्स नहीं चाहते हैं, तो उन लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ मैं। तो वीडियो को पूरा देखना, लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आप और भी ऐसी वीडियोस देख पाओ। तो गाइस स्टेप्स बहुत ही ज़्यादा सिंपल हैं, कोई ज़्यादा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। बहुत ईजिली आप अपना iOS beta profile remove कर सकते हो। आप स्टेप्स को फॉलो करना, अगर कोई भी इशू होता है तो आप नीचे comment section में बता देना या मुझे instagram पे DM कर देना ताकि मैं आपको हेल्प कर सकूं वो प्रॉब्लम रिजॉल्व करने में। तो गाइस फिलहाल के लिए शुरू करते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ कि प्रोसेस क्या है।
तो गाइस सबसे पहले आपको अपने सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद जनरल पे क्लिक कीजिए, फिर नीचे जाके यहाँ प्रोफाइल पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ iOS 14 software beta profile दिख जाएगा, इस पर क्लिक करना है और रिमूव प्रोफाइल पे क्लिक कर दीजिए। फिर अपना पासकोड एंटर करना है आपको। उसके बाद यहाँ पे रिमूव पे क्लिक करना है। फिर आपसे रीस्टार्ट करने के लिए बोलेगा आपका फ़ोन, तो यहाँ रीस्टार्ट पे क्लिक कर दीजिए। तो गाइस जैसे ही आपका फ़ोन रीस्टार्ट होता है उसके बाद आप सेटिंग्स में जाकर अपना नॉर्मल अपडेट इंस्टॉल कर सकते हो। सेटिंग्स में आके जनरल पे क्लिक करना है, उसके बाद सॉफ्टवेयर अपडेट पे क्लिक करके आपको यहाँ पे iOS 14 का ऑफिशियल अपडेट देखने को मिल जाएगा। अभी मैंने यहाँ पे ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया है, बट आपके पास यहाँ डाउनलोड और इंस्टॉल करने का ऑप्शन आएगा तो आप उस पर क्लिक कर दोगे, उसके बाद आपका iOS 14 इंस्टॉल हो जाएगा।
तो गाइस बस ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं थी क्योंकि स्टेप्स ही बहुत ही ज़्यादा कम थे। अब इस स्टेप के बाद आपको iOS के beta profile आना बंद हो जाएंगे या बीटा अपडेट्स आना बंद हो जाएंगे। अब आपको नॉर्मल OTG अपडेट्स आएंगे या जो पब्लिक अपडेट्स हैं वो आएंगे, सिर्फ बीटा प्रोफाइल्स का अपडेट नहीं आएगा। अगर आगे आपका फिर कभी मन करता है कि आपको beta profile इंस्टॉल करना है तो मैंने ऊपर वीडियो बना रखी है, या अगर आपने पहले भी किया होगा तो आपको पता होगा, वो आप देख सकते हो, या आपको अगर स्टेप्स याद हो तो आप वही फॉलो कर लेना, आपको iOS के बीटा प्रोफाइल्स मिलना शुरू हो जाएंगे। तो बस गाइज आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Till then stay tune, stay safe.